फ्रेंड्स, आज हम बोगनवेलिया पर पत्तियों से ज़्यादा फूल कैसे लाए जा सकते हैं, इसको वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताने की कोशिश करूँगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपके बगीचे में कोई बोगनवेलिया का पौधा लगा हुआ है तो उस पर इस समय नई पत्तियाँ आनी शुरू हो गई होंगी। तो ये वही सही समय है जब हमें अपने बोगनवेलिया के पौधे पर इस समय कुछ ज़रूरी काम कर देने चाहिए, जिससे कि पत्तियों से ज़्यादा फूल हम आने वाले समय में ले सकें। मेरे साथ वीडियो में आप लोग बने रहिएगा और अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे फ्रेंड्स लाइक और शेयर करिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, बोगनवेलिया का पौधा एक परमानेंट पौधा है और इसमें कई कलर के फूल आते हैं। ये पौधा काफ़ी हार्डी होता है और जब टेम्परेचर 35 डिग्री सेल्सियस के ऊपर जाता है तब इस पौधे पर फूल आने शुरू हो जाते हैं। चलिए अब देखते हैं कि हमें अपने बोगनवेलिया के पौधे पर ऐसे कौन से ज़रूरी काम कर देने हैं जिससे कि आने वाले समय में पत्तियों से ज़्यादा उनसे हम फूल ले सकें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बोगनवेलिया के पौधे पर जो भी लंबी इधर-उधर डालियाँ निकली हुई हैं उन सभी डालियों को पौधे पर से थोड़ा-थोड़ा प्रून कर दीजिए। इसके अलावा अगर कोई ऐसी डाली है जिस पे कि अब ग्रोथ नहीं हो रही है या नई पत्तियाँ आने की कोई उम्मीद नहीं है तो उन डाली को भी पौधे पर से हटा दीजिए, जिससे कि ये सब एनर्जी बचती रहे और पौधे के पास में स्टोर रहे, जिससे कि जब आने वाली नई ब्रांचों पर वो इसी एनर्जी को लगा सके। दूसरा जो काम बोगनवेलिया के पौधे पर करना है तो फ्रेंड्स वो इसकी मिट्टी में करना है। तो गमले की मिट्टी की अच्छी तरीके से थोड़ी डीप गुड़ाई कर देनी है, जिससे कि जड़ों में नीचे तक ऑक्सीजन जाने लगे और जो जड़ें अभी हमारी डेवलप पौधे की नहीं हो रही हैं वो हमारी जड़ें डेवलप पौधे की होना शुरू कर दें। बोगनवेलिया के पौधे को धूप काफ़ी पसंद है, इसलिए इस पौधे पर फूल तभी अच्छे से आते हैं जब इसको पूरी सनलाइट मिलती है। अगर ये किसी छायादार पेड़ के नीचे रखा हुआ है तो पेड़ तो बढ़ेगा लेकिन उस पर फूल नहीं आएंगे, इसलिए बोगनवेलिया के पौधे को उठा के ऐसी जगह रखें जहां पे सुबह से शाम तक की बराबर धूप इस पौधे को मिलती रहे। तीसरा जो सबसे ज़रूरी काम है इस समय बोगनवेलिया के पौधे पर करना, तो फ्रेंड्स वो है इसको फर्टिलाइज़र देना, क्योंकि इस समय इसको हमें ऐसी फर्टिलाइज़र देनी है जिससे कि इसमें फूल ज़्यादा आए और पौधे पर पत्तियां कम निकल कर आएँ। तो उसके लिए इस समय इस पौधे को पोटास और फास्फोरस की ज़रूरत है। नाइट्रोजन की ज़रूरत फ्रेंड्स है लेकिन वो थोड़ी है, क्योंकि नाइट्रोजन अगर इसको ज़्यादा मिल जाएगी तो ये पौधा ग्रोथ करने लगेगा, जिसकी वजह से इस पे फूल नहीं आएंगे। तो उसके लिए फ्रेंड्स हमें डीएपी खाद को लेना होगा। वैसे तो डीएपी एक केमिकल कंपाउंड है और इसको डाई अमोनियम फास्फेट के नाम से जाना जाता है।
इसमें 16 परसेंट नाइट्रोजन पाई जाती है और 46 परसेंट इसमें फास्फोरस पाई जाती है। इसको डालने से पौधे पर नाइट्रोजन की वजह से थोड़ी सी ग्रोथ होती रहेगी और बाकी फास्फोरस की वजह से पौधों की जड़ों में जो अभी तक इसकी जड़ों की ग्रोथ रुकी हुई थी, वो डालने से ग्रोथ इसकी फास्ट हो जाएगी। तो अगर आपका पौधा 10 से 12 इंच के गमले में लगा हुआ है तो डीएपी खाद के 10 से 12 दाने काफ़ी हैं और इसको मिट्टी में चारों तरफ़ जड़ों को छोड़कर डाल के अच्छी तरीके से मिट्टी में मिला देना है। डीएपी खाद के अलावा जो हमें दूसरी खाद डालनी होगी, जिसकी वजह से पौधे पर ज़्यादा फूल आएँ और जल्दी फूल आएँ तो उसके लिए हमें पोटेशियम रिच फर्टिलाइज़र लेनी होगी। और वो पोटेशियम रिच फर्टिलाइज़र हमें नेचुरल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र लेनी होगी, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें अभी फूल 10 से 15 दिन बाद आने शुरू होंगे और तब तक वो हमारी फर्टिलाइज़र धीरे धीरे मिट्टी में डिकम्पोज होएगी। तो इसके लिए हमें केले के सूखे हुए छिलकों को लेना होगा, क्योंकि फ्रेंड्स केले के छिलके कम से कम 10 से 15 दिन में धीरे धीरे मिट्टी में डिकम्पोज होते हैं। तो इन टुकड़ों को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेना है और तोड़ने के बाद में गमले की मिट्टी में थोड़ा नीचे डीप डाल के ऊपर से मिट्टी में इनको दबा देना है। ऊपर से गमले में पानी डाल देना है और पौधे को उठाकर धूप वाली जगह पर रख देना है। ये सामने आप लोग जो मेरा बोगनवेलिया का पौधा देख रहे हैं, इसमें मैंने पंद्रह दिन पहले इसी प्रोसेस को दोहराया था और आज देखिए इस पर फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी अपने बोगनवेलिया के पौधे पर इस प्रोसेस को करते हैं तो आपके पौधे पर भी 10 से 12 दिन में फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो ये थे कुछ आसान सी टिप्स जिनको कि फॉलो कर हम अपने बोगनवेलिया के पौधे पर ज़्यादा से ज़्यादा फूल ले सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आप लोगों को फ्रेंड्स पसंद आया होगा। मिलते हैं किसी अगली जानकारी के साथ किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।